दोस्तों अभी आप देख रहे हैं दो तरह का हम लोग के पास मल्टिमिटर हैं पहले कि सी एंजी गाड़ी में ब्येशिक्स में इस तरह के हम लोग मल्टिमिटर यूज़ करते थे यह में प्रोलम क्या था कि बहुत से हमारे मेकेनी भाई को यह पता करने में डाल को सेट करने में मालूम नहीं हो परता था किस तरह से कहां पर डाल सेट करें इसकी वाई से बहुत सारे मेकेनी भाई को हम लोग प्रोलम हो रहा था तो अभी जो हमारे जब से इभी गाड़ी बजाज लाई है तब से हमारे कंपनी के तरफ से फ्लूक का मल्टिमि है तो अभी हर सेंटर में या जितने भी मेकेनिक्स भाई हैं वह भी कोशिच कीजिए यही मल्टिमेटर यूझ कीजिएगा ताकि एक साथ कई काम आपको हो जाएगा जैसे कि अभी हम लोग ये क्यों यूज करेंगे ये क्यों नहीं यूज करें ये क्यों करना है तो देखते हैं जो इभी गारी है बैटरी वाली गारी है वो अगर आप चार्ज लगाते हैं ठीक है बोल्टेज स्वरी बोल्टेज चेक करते हैं तो जो गारी चार्ज होगा हमार हमारा घर का जो बोड़ है उसको चेक करने के लिए आप अगर देखते हैं तो माले जाए दोसो कि बीस के लिए पेट में हमारा घर के पूड़ेज रहा था ठीक है हमने डायल को सेट कर लिया कि 100 अपर ऑन कर दिया 220 पे नहीं होता है च्छेश्व पर सेट की हैं तो 220 के अंदर है निए 200 अपर 200 भूड़ेज हम चेक कर रहे हैं चलिए हम यहां लगाते हैं एक नोब को तो एक नोब को इसमें डालते हैं ठीक है आप कि नोप को डाले है तो पींटना हमारा घर का जो फॉल्टेज और दिखा दिया मल्टिमेटर पर लेकिन अम इसमेट पता नहीं चल रहा है कि कौन में इस हो कौन यूट्रल है तो कौन फेस्ट मृत्री मिट्र से हम पता नहीं कर पाते हैं लेकिन यही अगर हम यह मल्तिमीटर यूज करते हैं लूब का जो मल्तिमीटर अभी हमारे पेसे सर्विस अंटर में अबलेवल हैं और मैं यह कूंगा जितने भी हमारे बेजाज आटों के मेकानिक्स भाई हैं ओभी यह मैं मुटमीटर करें ताकि बजाज आर्टों का जो प्रूलम है और पकड़ने में सभी को सुब्दा हो देखिए डायल को हम सेट करते हैं एसी पुल्टेज पे एसी पे दिगिया देखिए उसके बाद हम नोप को लगाते हैं कि यहां पर आप देख रहे हैं डायल पे किसी प्रकार कोई हाल चाल नहीं देख रहा है उसके बाद हम यहां देखते हैं ठीक है यहां देख रहे हैं देखिए देखिए दूसर वारतिस का 37 लेपेट में यह ऐसी पुल्टेज है ठीक है अब हम लोग चेक करेंगे कि फेस कौन है निट्रल कौन है तो पकड़ने के देखिए जो ग्रम रहेगा यह नहीं जला यह बल्ब जो है जो ग्रम रहेगा तो जल जागा देखिए जल गया देखिए देखिए जल रहा यानि हमको पता चल लगया यह जो है यह ग्रम फेस है तो ग्रम फेस में हमेसा लगाते हैं तो रेड कितना फुल्ड़ज देखिए यह पता चल लगया ग्रम है यह पता चल लगा है यह हमारा फेस जो है एक गरह में देखिए अधर सुलिए देखिए यह अब नोब को सेट की है यह पता चल लगा कि यह मेरा फेस है ठीक है अभी इसमें लगाएंगे अभी हम इसमें लिए दिखा रहे हैं कि हम लोग इभी गाड़ी जो भी हम लोग मेकेणिस भाई है यह सर्विस अंटर जो भी यह प्रवाइड कर रही है यह फुलूग का फुक का मल्टिमेटर है सेवन भी प्लास डिश्टल मलटिमेटर यह इभी गाड़ी के अगर बर्क काम करते हैं तो यह मालकिमेटर यूज़कर चोड़ देजिए और कोषिस कीजिए कि इस में नटिमेटर से काम केजिए ताकि आपका जब ईवी गाड़े में Charging का प्रोडम होगा तो यह आपका बहुत काम करेगा तो Charging का जो प्रोलम होगा तो किस तरह से बोर्ट को check कीजिएगा उसका हम next video में लाएंगे next video में ला रहे हैं आप लोग video पर बने रहेंगे क्योंकि एक एक स्टेप पे हम वीडियो लाएंगे ताकि आप लोग को भी असानी से समझ में आ सके एक वीडियो में हम क्लिए नहीं कर पाएंगे दोस्तों इसलिए नेक्स वीडियो जो ला रहे हैं हम जो चार्जिंग पॉइंट रहेगा चेक करने का यह यह तो एक जांपल करता हैं यह जो बोड रहेगा 16 एंप्यर करेंगा बजाज इभी का चार्ज करने के लिए हम बताएंगे किस तरह से इस माल्टिमीटर के माध्यम से अब चेक कीजिएगा यह मेरा जो बोड है चार्जिंग का वह सही है यह प्रोपर बर्क करेगा कि नहीं करेगा इस बिसे प में नए नौलेज के साथ धन्यवाद